जहिंद दोस्तों अभी हम बाते करने वाले हैं कि अब तक जो भी गठित हुए हैं वित आयोग और वह अपना रिपोर्ट कवसों पे हैं तथा उस रिपोर्ट पर उनका क्रियानवयन वर्स क्या है उनी से संदर में कुछ बातों को सिखने काम प्रियास करेंगे और पिछले व अनुचेत संख्यां 281 यानि अनुचेत संख्यां 282 क्या कहता है तो अनुचेत संख्यां 280 कहता है कि भारत के लिए एक वित आयोका गठन किया जाएगा राष्ट्रपति जी के द्वारा और उसमें यह भी बाते देखा था कि प्रडंब में यानि की संबिधान लागू होने के बाद दो वर्स के भीतर एक वित आयोका गठन होगा और तत्पस्चात प्रतेग पांच वर्स की अबधी की समापती से पहले या समापती के उपरांत वित आयोका गठन होगा और 281 अनुचेत में क्या देखा कि वित आयोक द्वारा जो सीफारिस होगी यानि वो अपना परतिवेदन राष्ट पती को सौपेगी और राष्ट पती क्या करेगी उस परतिवेदन को संसत के समक्ष प्रसूत करवाएगी और तब जा करके उसका क्रियानवयन होगा इसी संदर में हम समझने का पढ़ियास करेंगी कि अब तक कितनी वित आयोग गटित हो चुकी है और उस वित आयोग के अध्यक्ष कौन हुए और कौन थे और कौन बरतमान में हैं और इनका क्रियानवयन वर्ष क्या है तो दोस्तों आप यहां सार्नी देख रहे हैं वित आयोग की सार्नी के रूप में आप पंद्रोव वित आयोग देख रहे हैं कि पंद्रोवे वित आयोग त और 15 वित आयोक का अध्यक्ष N Casey यानि क्या देखा कि भारत के पहले वित आयोक के अध्यक्ष ते के सी नीं होगी और बरतमान दोप्र में वित-योक Chi Kau N एनके सिंग और यह केंवे करम के हैं तो पंद्रोवे करम के हैं आईए जरा एक बार देख लेखते हैं कि करम से पंद्रोवे पंद्रोवे वित आयोग के अध्यक्ष कौन-कौन हुए हैं पहले वित आयोग के अध्यक्ष तो केसिन योगी हैं दूसरे वित आयोग के अध्यक् ब्रह्मानंद रेड़ी है, साथवे वित आयोक के अध्यक्ष जे एम सेलात है, आठवे वित आयोक के अध्यक्ष वाई वी चौहान है, नौवे वित आयोक के अध्यक्ष एनकेपी सालवे है, दसवे वित आयोक के अध्यक्ष केसी पंत है, इग्यारवे वित आयोक के अध्यक डाक्टर सीरंग राजन यह अब दोस्तों क्या आप सोच रहे हैं कि क्या यह सभी हमें याद करना ह плох आपको है प्रतम बीत आयो गठ़ना और बरतमान में कौन हैं तता इससे पुड में कौन थे यह आप देख लिजिए और इसके बाद यह वित आयोक कब-कब गठित हुआ है यह देख लिजिए तो समझिए कि बिलकुल परिक्षा में इसी संदर में ही कोशन पूछे जाएंगे कि आप यहां दोस्तों देख रहे हैं की पहले वित आयोक क्या ध्यक्ष केसिन योगी हैं बरतमान में 15 वे log प्रणाम करेंगे दोस्तों पहले वित्याओ का गठन किया गया 1951 में फिर दूसरे वित्याओ का गठन किया गया 1956 में तीसरे वित्याओ का गठन किया अब दोस्तों कुछ उल्जहने से याद करने का तरीका अपना है आप सरप्रतम तो याद कीजिए कि पहले वित आयोक का गठन किया गया 1951 में अब क्या करना है इसमें पांच वर्स जोड़ दीजिए तो पांच वर्स यदि आप जोड़ते हैं तो 1956 में दूसरे वित आयोक का गठन हुआ क्या देखा आपने कि पहले वित आयोक का गठन 1951 में किया गया तथा दूसरे वित आयोक का गठन 1956 में किया गया यादि पांच वर्स जोड़ दीए अब क्या करना है चार चार वर्स जोड़ते चलना है तो देखिए, तो पहले वीत टायों गटन होगे, उनी सफ olve और क्मया न चपन। दूसरे वीत्तायो गठन om 1956 पांच वर जोड़ें, अब जोड़ें तीसरे वीत्तायो का गठन рок road की 4 सारी इंकल द्योंडिये işte 1960 फिर 4 सार द्योंडिये 1964 फिर 4 सार जोड़े 1968 फ द्योंदा dominant तो आप देखे लिजें यानि की 1,2,3,4 तो कुल हमने चार वार चार साल जोड़ा एक बार इसमें फिर एक बार इसमें फिर एक बार इसमें फिर एक बार इसमें यानि 1950 में पहला वीत्ताव का गठन किया गया और पांच वर्ष जोड़ देते हैं 1956 में गठत किया गया दूसरा अब चार बार चार साल जोड़ना है तो 56 फिर 4, 60 फिर 4, 64 फिर 4, 68 फिर 4, 72 तो इस प्रकार से हम छटे वित आयोग तक आ गए हैं अब दोस्तों बाते करेंगे हम आगे तो पांच-पांच वर्ष जोड़ते चलना है इसमें भी चार बार करना है यानि चार बार पांच- आएंगे जैसे चार बार हमने चार बार जोड़ा उसी परकार से चार बार अब पांच वर्ष जोड़ना है तो 72 पांच-पांच जोड़ना है फिर 5 जोड़ना है यह हो गया कहा तक आगे दस में बीत आयोग तक आगे क्या देखें पहले वित आयोग का गठन किया गया 1951 में फिर दोसरे वित आयोग का गठन किया गया 1956 में तीसरे वित आयोग का गठन किया गया 1972 में अब 7 वित्या का गठन किया गया 1977 में 8 वित्या का गठन किया गया 1982 में 9 वित्या का गठन किया गया 1987 में 10 वित्या का गठन किया गया 1992 में यानि हमने 4 वार जोड़ा 4 वर्स और 4 वार जोड़ा 5 वर्स अब आईए आगे हैं आगे क्या देखेंगे हम यहां जोड देंगे छो बर्स फिर घरते क्रम में पाँच वर्स फिर है कि चार वर्स यह जोडते आजेंगे मिक है तो यहां हो जाएगा 1994 फिर HAS next that तो दो हजार तीन में फिर चार वर्ष जोड़े तो दो हजार साथ यानि छा पांच चार हो गया अब क्या करना फिर से चो वर्ष जोड़ दीजिए तो हो गया तो दो हजार तेरो में गठित किया गया था चौदवा वित आयोग और पंद्रवा वित आयोग तो चार वर्ष जोड़ दीजिए तो क्या देखें पांच वर्ष जोड़ना है चार वार चार वर्ष जोड़ दीजिए पांच वर्ष जोड़ दीजिए फिर चार वर्ष पांच चार वर्स और फिर जोड़ना है तो यहां हमने सभी वित आयो का गठन देख लिया अब दोस्तों पहला वित आयो अपना प्रतिवेदन यानि रिपोर्ट राष्टपती के समख जमा किया था 1951 तो 52 दूसरे वित आयो अपना प्रतिवेदन राष्टपती के सामने फिर तीसरे वित आयो अपना प्रतिवेदन यामा किया था 1961 में चोथे वित आयो अपना प्रतिवेदन यामा किया था ये 1973 में फिर आगला यानि की सातमा भी तैयो अपना रिपोर्ट जमा किया 1978 में फिर इसके वाद आटमा भी तैयो अपना रिपोर्ट जमा किया 1984 में नवा वितायोग अपना रिपोर्ट जमा किया 1989 में, धस्मा वितायोग अपना रिपोर्ट जमा किया 1994 में, फिर 11 वितायोग अपना रिपोर्ट जमा किया 2000, 12 वितायोग अपना रिपोर्ट जमा किया 2004, 13 वितायोग अपना रिपोर्ट जमा किया 2009 और 14 वितायोग अपना रिपो अब उसरी जमा की एग रिपोर्ट पर क्रियान वेन की यह थे 1952 से संताव निकार्जगाली हैं फिर दूसरे वित आयोग का कार्जगाल रहा 1957 से 62 फिर तीसरे वित आयोग का कार्जगाल रहा था 1962 से 66 फिर चौते वित आयोग का क्रियान वेन का समयता 1997 से 89 फिर सातवे का क्रियान वेन का वरस्ता एफ में इसके बादación का अवर्षता निस्ट ने सफ 2ionar से two 500 ओल फिर ग्यार्वे विस आओक का कुरियानों वेंन का वर्षता 290 से 290 ओल फिर 178 ओल लुए इसके वी दो ख मांदा मुझा फटा निस्ट नावुट था दक ग्रियान वेंर का वर्षता दोजार condition ? सिर्फ यह शब्ट करते रहे तो दोस्तों इस प्रकार हमने देखा कि अब को गठित किया गया इसमें महत्पूर्ण है कि परतम भृत अब को देख्ष कौन थे बरतमान में कौन है कैवे करम के इससे पहले कौन थे और कव गठित किया ङया वित आयो तहीं आप ध्यान रखेंगा तो दोस्तों इसी प्रकार आप मेरे साथ बने रहें और अपना धेर सारा प्यारों सपोर्ट हमें देते रहें और पुना आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद